हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग सभी माताओं भाई बहनों को मेरा प्यार भरा राम राम, यानी कि Sarita का। कैसे हो आप लोग? आशा है आप लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। हमारे न्यू ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। जितने साथी हमारे वीडियोस को देख रहे हैं, ईश्वर से प्रार्थना है सारे साथी स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपने जीवन में यूं ही आगे बढ़ते रहें, तरक्की करते रहें। तो दोस्तों हो गई है एक प्यारी सी सुबह की शुरुआत। आप लोगों को मेरा प्यार भरा सुप्रभात। तो यहाँ पर जो है हमारा नहाना धोना और खाना भी बन चुका है, सिर्फ रोटी रह गई है तो उनको जो है बनाना है। तो टाइम था तो हमने कहा चलो बालों में कंघी कर लेते हैं।
तो दोस्तों वीडियो तो इंटरेस्टिंग देखेंगे ही और उसके साथ अपनी खून पसीने की कमाई ना खा सके उसके बारे में भी कुछ बात करेंगे, आप लोग देखिएगा।
तो दोस्तों बालों में हमने कंघी कर लिया है और धुले थे, टाइम था तो हमने कहा कर लेते हैं। और इधर खाना भी हमारा बन चुका है, सब्जी पक रही है, पकने ही वाली है। और उधर हमने चावल रख दिए हैं और यहाँ पर जो है दाल हमने बना दी है, क्योंकि जो है अब सिर्फ रोटियां रह गई हैं, साढ़े छः बजा हुआ है। अब चलते हैं पूजा कर लेते हैं। तो
तो नीचे हमने जो है पूजा कर लिया है और मंदिर भी साफ किया था, क्योंकि रोज़ के रोज़ जो है धूल मिट्टी बहुत ज़्यादा हवा चलने लगी है तो धूल मिट्टी बहुत हो जाती है। तो हमने कहा चलो मंदिर भी सुबह साफ़ कर देते हैं। मंदिर साफ़ करने के बाद में पूजा किया, फिर आ गए थे ऊपर और तुलसी माता में जल दे दिया है। और फिर एक जग ये डिब्बा भर के लाए हैं। तो गमले में हमारे पुदीना का पौधा लगा हुआ है तो उसमें भी हमने डाल दिया है। और यहाँ पर तुलसी माता में और पानी डाल दिया है, क्योंकि थोड़े से काम नहीं चलता है और दो तीन बार दिन में डालना होता है। तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा फूल लगे हुए थे तो हमने कहा चलो इनको भी हटा देते हैं, क्योंकि आज पता नहीं कितनी जल्दी जो है हमारा खाना और सारे काम फटाफट सात बजे तक सारे काम हो गए, कुछ भी नहीं बचा हुआ था। तो फूल सारे हमने तोड़ दिया है। और उसके बाद में आप चलते हैं नीचे। तो देखिए अब गर्मियों की जो है चटनी बनाने के लिए हमारा पुदीना भी तैयार हो चुका है। और इधर जो है हमारी मिट्टी की छत वही चमचमा रही है। उसके बाद में आ गए थे नीचे, तो यहाँ पर बाबू को नहला दिया था और इनको रेडी भी कर दिया है। उस समय कोई वीडियो नहीं शूट किया था। अब जो है थोड़ा सा बालों में सिर्फ कंघी करना रह गया है तो वही करने लग गए हैं। और इनको जो है तभी हमने फ़ोन रख लिया है, क्योंकि जहाँ पर ज़्यादा टाइम लगता है तो फिर वीडियो नहीं शूट करते, क्योंकि बार बार हटाना पड़ता है। और पैर छूना भूल गए थे तो वही पैर छूने आ गए हैं। और उसके बाद में कह रहे हैं कि डैडी के रह गए हैं और वो जो है नहा रहे थे इस समय, तो हमने कहा जाओ छुआओ जाके अंदर, तो छू चुके हैं। अब जा रहे हैं स्कूल। और दोस्तों आज का वीडियो बहुत बहुत ही प्यारा है, जैसे कि आप लोग पहले थोड़ी थोड़ी सी क्लिप देख चुके हैं।
आठ सत्रह।
और उसके बाद में जो है यहाँ पर ये भी रेडी हो चुके हैं तो जा रहे हैं। ये पशुओं का जो है दाना है तो साथ में लिए जाएँगे तो वहाँ चक्की पर डाल देंगे और जब आएँगे तो पीस जाएगा तो लिए आएँगे तो वही जो है रख लेंगे। और
अब जो है बस थोड़ी सी रोटी बची हुई है तो उनको सेंक लेते हैं फटाफट। और बाहर का बहुत ही प्यारा नज़ारा है और सुबह सुबह की तो बात ही कुछ अलग होती है। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज आप लोग बिना स्किप किए फुल एंजॉय करेंगे इस वीडियो में, क्योंकि आप लोगों का फेवरेट है। और यदि वीडियो आज का पसंद आ जाए तो लाइक ज़रूर कर देना और जो भी भाई बहन हमारे चैनल पर न्यू आए हुए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, एक प्यारा सा छोटा सा कमेंट भी करें।
फिर आ गए थे तो जो आटा हमारा रह गया है तो उसकी रोटी बना लेंगे। और ये भी हमारी रोटियाँ बन जाती है, लेकिन जैसे आने जाने लग जाते हैं तो फिर वीडियो कौन शूट करे, तो वही शूट करने में थोड़ा देर हो जाती है। तो आटा हमारा रह गया था तो इनको फटाफट सेंक लेते हैं। और दाल हमने सब्जी दाल सुबह ही बना लिया है, क्योंकि दाल शाम को बनाते हैं, लेकिन बाबू शाम को रो रहे थे, कह रहे थे कि हमको दाल चावल ही खाना है और आज सुबह खा कर नहीं गए हैं, लेकिन हमने बना दिया है। हमने कहा चलो बना देते हैं, नहीं तो बच्चे हैं परेशान करेंगे।
खाना बन चुका है और जो है अब चलते हैं, थोड़ा सा वीडियो का काम है उसको करते हैं और खाना वगैरह भी रख देते हैं जो जहाँ रखने वाला है। बड़ा पसीना आ रहा है। तो खाना बनाने के बाद में एक बज चुका है, ये देखिए, और लग गए थे घर की साफ सफाई करने में। ये जो लहसुन नीचे पड़ा था तखत के नीचे, तो ये सारा निकाल के हमने जो है वीडियो अपलोड कर दिया था। और तब जो है ये लहसुन सारा काट के रख दिया है और ये कूड़ा भी झाड़ू लगाना, जाला वगैरह भी साफ कर दिया है, कमरा भी साफ कर दिया है। और उसके बाद जो है बैटरी ख़त्म हो गई थी, जब वीडियो अपलोड करो तो बैटरी नहीं बचती है, तो उसको हमने फ़ोन को लगा दिया था। तब से जो है एक बजे तक ये इतने सारे काम कर पाए हैं। और अब लगाते हैं झाड़ू, जाला वगैरह सब कहीं साफ कर दिया है। ये गेहूँ इधर लगा दिए हैं तखत पर, ये जो है अब धुलने के लिए हैं, तो यहाँ पर लगे थे तो हमने ये जगह खाली कर दिया है, इधर लगवा दिए हैं। और जो है अभी बर्तन पड़े हुए हैं, कपड़े भी हमने भिगो दिए थे तो वो जो है अभी नहीं धुले हैं, अब धुलेंगे झाड़ू वगैरह लगा करके। और इधर जो है रसोई में हमारे बर्तन जहाँ के तहाँ पड़े हुए हैं, क्योंकि जो है बैटरी नहीं थी, सफाई करने लग गए, हमने सोचा सफाई कर देते हैं उसके बाद में करेंगे। तो चलते हैं झाड़ू लगा लेते हैं।
तो जो तखत के नीचे लहसुन हमने रखा था, आप लोगों के साथ शेयर किया था, तो वही हमने कहा चलो इसको काट के एक झोले में भर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा फिर थोड़ी सी जगह में बहुत ज़्यादा सब फैला हुआ पड़ा था और टाइम नहीं मिल रहा था, तो फिर हमने नहीं किया था। आज टाइम था, हमने कहा चलो टाइम तो नहीं है लेकिन थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे करके अगर करेंगे तभी हो पाएगा। और घर के इन्हीं कामों में टाइम भी नहीं मिलता है और बीत भी जाता है पूरा टाइम दिन जो है ऐसे ही। और बर्तन वगैरह नहीं धुले थे क्योंकि हमको जो एलर्जी की प्रॉब्लम है तो वो हो जाती है, इसीलिए जो है सुबह लग गए थे कि बिना जो है हवा भी नहीं चलेगी सुबह अगर करेंगे और साफ़ हो जाएगा। लेकिन लहसुन काटने में काफ़ी टाइम हो गया था हमको, तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो गई। आप लोग आवाज़ से जो है समझ सकते होंगे कि हमें दिक्कत है, वही प्रॉब्लम हो जाती है और हो भी गई है। तो वॉइस करते समय और यहाँ पर झाड़ू लगा लेते, काफ़ी ज़्यादा जो है लहसुन का कूड़ा निकला हुआ है और झाड़ू लगा ही रहे थे, तब तक जो है बाबू आ चुके हैं। तो ये देखिए क्या कह रहे हैं।
पानी पी हो हाँ? रास्ते में भूखे रहे हो तो तुम लंच नहीं किन होगा तो भूखे काहे मरे रहो? तो स्कूल में है पानी पी ले तो चलो दे रहे हैं। तो तुम ये नल नहीं जाने होगा?
तो यहाँ पर जो है धूप काफ़ी ज़्यादा होती है दोपहर में आने में, तो वही बाबू कह रहे हैं कि हमारे प्यास लगी है और इनको पानी दे दिया है और तो प्यास लगी नहीं कह रहे हैं, कह रहे हैं कि हमारे भूख लगी थी। तो वही हम कह रहे हैं कि तुम्हारे भूख लगी है तो लंच नहीं किया है क्या? तो कह रहे हैं लंच कर लिया है, प्यास लगी थी क्योंकि धूप काफ़ी ज़्यादा होती है। वैसे स्कूल तो ज़्यादा दूर नहीं है। और फिर यहाँ पर जो है इनके कपड़े वगैरह निकाल दिए थे और खाना पीना तो कुछ इन्होंने खाया नहीं था, तो अंदर हमने पंखा चला दिया है, तो वहीं पर हैं अपना ट्रैक्टर वगैरह लेकर के खेल रहे हैं। और फिर हमने झाड़ू यहाँ पर लगाना शुरू कर दिया था, झाड़ू हमारी लग चुकी है, कूड़ा बाहर रख दिया है। और अब चलते हैं बर्तन धुलेंगे। तो बर्तन हमारे जो है हमने बर्तन धुल लिए थे, उसकी video कोई नहीं शूट किया था क्योंकि बाबू कह रहे मम्मा हमको थोड़ा सा कार्टून देखना है, तो हमने कहा चलो अच्छा थोड़ी देर देख लो क्योंकि बच्चे ही परेशान करते हैं। तो फिर इनको दे दिया था, फिर बर्तन धुले थे और कपड़े भी हमने अपने शब्दों में कहे कि हम छाँट लिए थे और केवल धुलना है इनको पानी में, तो बस वही अब धुलना बाकी रह गया। तब फिर बाबू से हमने कहा कि चलो अब अपना खेलो और हमको फ़ोन दे दो क्योंकि हमको video शूट करनी है। और कई बहनें कहती हैं कि आपके बाबू का जो है नाम ही होगा, बाबू बाबू कहती हो और नाम तो लिया करो। तो जो है ज़्यादातर अब हमेशा हम बाबू ही कहते हैं तो मुँह से बाबू ही निकल जाता। वैसे नाम हमारे बेटे का सभी लोग ज़्यादातर जानते ही होंगे क्योंकि हमने कई बार बताया भी है, आयांश नाम है। और आयांश जो है लेते हैं, ज़्यादातर बाबू ही कहते हैं तो वही निकल जाता है। तो यहाँ पर जो है आ गए हैं हम कपड़े डालने और ये भी पानी लेकर के आ गए हैं क्योंकि इनसे हमने कहा था कि बाबू जो है कभी कभी पानी जो है तुलसी माता में दोपहर में एक दो बार डाल दिया करो क्योंकि काफ़ी ज़्यादा धूप होती है। तो वही इन्होंने पानी डाल दिया है और सुबह हमने डाला था। और यहाँ पर फिर कपड़े डालने के बाद में आ गए तो छत पर भी बहुत अच्छा लगता है, अब नीचे भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है बाहर। और सिर्फ जो है बरामदे में गेहूँ लगे थे तो यहाँ की लिपाई लाल मिट्टी से नहीं किया था तो उसकी जो है आज कर देंगे। और आप लोगों को कल बताएंगे कल की वीडियो में कि इतनी साफ़ सफाई, इतना चमचमा क्यों घर रहा है हमारा, क्योंकि आप लोगों को कल बताएंगे, कल की वीडियो में आप लोग इंतज़ार करिएगा। और यहाँ पर जो है कर लेते हैं चूल्हे की पुताई, फिर जो है चलते हैं बरामदे की लिपाई करना शुरू करते हैं। तो चूल्हे की पुताई हमारी हो चुकी है। इधर जो है थोड़ा सा किनारा बना देते हैं और फिर चलते हैं gobar वगैरह लाते हैं। तो gobar लाएंगे, फिर जो है गेरू भी मंगा लिया है हमने दुकान से। और हमारे यहाँ कई बहनें पूछती हैं कि आप जो है ये लाल मिट्टी कहाँ पर मिलती है, तो हमारे यहाँ दुकान पर मिल जाती है। और आज जो है दूध रखना भूल गए थे, इतना बिजी हो गए पूरे दिन कि दूध बिल्कुल याद ही नहीं रहा कि हमको रखना है। तो फिर हमने यहाँ पर धुआं सुलगा दिया था यानी दूध गड़वा में, और जो है जीभ थोड़ा सा इधर उधर हो रही है तो आप लोग इग्नोर करिएगा क्योंकि जो है हमको छींकें आ रही हैं, सर में बहुत भयंकर दर्द है, तो इसी वजह से जो है बोलने में भी दिक्कत हो जाती है। तो दूध हमने रख दिया है और उसके बाद में तसला ले लिया है, तो gobar भरते हैं और अब चलते हैं लिपाई करते हैं।
तो gobar हमको थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा था तो उसको निकाल दिया है और लाल मिट्टी भी डाल लिया है, यानी कि गेरू आधी पैकेट डाला है और आधी रखी हुई है। और जितना पतला हमको रखना है वही रख लिया है। और अब चलते हैं, शुरू कर देते हैं लिपाई। तो यहाँ पर हमको वही डिज़ाइन बनाना है जो बाहर बनाया था हमने। तो यहाँ पर थोड़ा सा छोटी बनाएंगे, ज़्यादा लंबी नहीं बनाएंगे। और सच बताएं आप लोग लास्ट में फाइनल लुक ज़रूर देखिएगा, इतना प्यारा लग रहा था बरामदा हमारा कि आप लोग देखते ही रह जाएंगे। और कल की वीडियो में तो सच में आप लोग देखते रह जाएंगे क्योंकि पूरे घर की cleaning हमारी हो चुकी है और video काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो रहा था, इस वजह से जो है आप लोग फिर देखते देखते भी बोर हो जाएंगे, तो इस वजह से ज़्यादा बड़ा नहीं करते हैं क्योंकि परेशान हो जाते हैं फिर जो है बहुत ज़्यादा चार पाँच मिनट ऐसे ही देखी जाती है video, तो हमने ज़्यादा बड़ी नहीं किया है। और पूरे घर की दिखाते तो बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाती, तो हमने दो भागों में बांट दिया है। तो यहाँ पर इधर की डिज़ाइन तो बन चुकी है और ये सूखने पर अभी देखिएगा इतनी मस्त लगेगी। तो यहाँ पर पूरी दीवार पर जो है ऐसे ही छोटे छोटे कंगूरे टाइप में बना देंगे। और आप लोगों को एक चीज़ बतानी है हमें, जैसे कि हमने टाइटल डाला हुआ है कि अपनी ही कमाई जो है खाना मुश्किल है, ऐसी ज़िंदगी का करना भी क्या, तो सच है ये, क्योंकि हमारे यहाँ जो है चोरी अभी बंद नहीं हुई है। क्योंकि एक महीने पहले, एक डेढ़ महीने पहले आप लोगों के साथ हमने शेयर किया था और तब से जो है उसके बाद भी जो है काफ़ी ज़्यादा हम लोग परेशान रहे थे, गांव में सभी लोग परेशान थे और आ जा रहे थे सब लोग, इधर उधर कह भी रहे थे कि यहाँ वहाँ, और जो है फिर पंद्रह बीस दिनों से जो है थोड़ी सी राहत थी। और लेकिन जो है कल फिर हमारे यहाँ एक घर में आए हैं और चार बहुएं थी, चार बेटे थे उनके और सभी की शादी हो चुकी हैं और जो है घर में कुछ नहीं बचा हुआ। तो वही आप लोगों से कह रहे हैं कि जो है अपनी भी जो है कमाई खाने को नहीं मिलती, खून पसीना एक करके सब लोग इकट्ठा करते हैं, ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन क्षण भर में लोगों की नीयत ख़राब हो जाती है। तो जो है यहाँ पर मिट्टी लगाने वाला है और जहाँ पर मिट्टी हमने होली में लगाया था, इधर जिधर हमारी लिपाई हो चुकी है, तो वहाँ पर जो है एक साल भर के लिए अब हमारा यानी लोना जो निकलता है वो नहीं निकलेगा। और जहाँ पर बाल्टी हमने लिपाई कर दिया है वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लोना टाइप में वहाँ की मिट्टी आप लोग देख सकते हैं। इधर गेरू हमने डाला है तो लाल रंग का दिखाई दे रहा है, वहाँ पर जो है मिट्टी सा मिल गया है क्योंकि वहाँ काफ़ी ज़्यादा मिट्टी वाला लोना निकलता है। और यहाँ पर मिट्टी हमने लगाया था तो यहाँ पर देखिए कितना चमक रहा है।
तो यहाँ पर जो है यही हाल चल रहे हैं अभी हमारे इधर, और आप लोगों के इधर कैसा क्या चल रहा है ज़रूर बताइएगा। तो बहुत ही मुश्किल है। तो यहाँ पर देखिए लिपाई लगभग में हमारी बरामदे की आधी हो चुकी है, अभी तखत के नीचे रह गया, तो वहाँ पर सबसे ज़्यादा टाइम लगने वाला है। तो <clears throat> साफ़ सफाई भी करते जा रहे थे और जो हमारे धुलने वाले जैसे कुर्सी, स्टूल वगैरह, टेबल हैं, तो इनको हम धुलते भी जा रहे थे। धुल के ये पोंछ दिया था और सब एक ही तरी ऊपर जो है यहाँ पर रख दिया है तखत के ऊपर। तो सब कहीं साफ़ हो चुका है, सिर्फ जो है पर्दे रह गए हैं। तो पर्दे अभी हमने धुले थे, लेकिन धूल मिट्टी इतनी ज़्यादा हवा चल रही है तो ये फिर से वैसे ही हो जाते हैं। तो चलिए किसी दिन इनको भी साफ़ कर देंगे। और इधर हमने गेहूं लगा दिया है क्योंकि अब जो है बारिश के लिए हमको धोना है, तो जब टाइम मिलेगा तो थोड़े थोड़े धो करके रख लेंगे। और इधर साइड में जो है हमारे सरसों लगे हुए हैं, तो जैसी जगह है वैसा ही सारे काम होते हैं। तो यहाँ बहुत ज़्यादा फैला हुआ पड़ा था, तो बिल्कुल सफाई करने का टाइम ही नहीं मिल रहा था, तो हमने कहा चलो आज मिला है तो कर देते हैं। और उसके बाद में इधर खंभे में भी बना दिया है और यहाँ पर भी बनाएंगे, यानी हर दीवार में सब जगह हमने ये डिज़ाइन बना दी है। तो आप लोगों को उम्मीद करती हूँ पसंद आई होगी और आज का यह वीडियो भी आप लोगों को पसंद ज़रूर आया होगा। यदि वीडियो पसंद आ गया हो तो लाइक बिना किए मत जाइएगा, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो और देख लेते हो वीडियो, देख तो लेते हो लेकिन लाइक नहीं करते हो, लाइक भी कर दिया करो। और कुछ बहनें भाई हमारे हैं जो कर देते हैं, तो सभी लोगों को नहीं कहते हैं, जो हमारे दोस्त कर देते हैं उनका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। और जो भाई बहन हमारे नहीं करते हैं, भूल जाते हैं, उनका भी दिल से धन्यवाद है। और आप लोगों से याद, आप लोगों को याद दिलाती हूँ कि ज़रूर कर दिया करो। तो देखिए फाइनल लुक कुछ इस तरीके का है और आगे का प्रोसेस जो है आप लोग नेक्स्ट वीडियो में देखिएगा। तब तक इंतज़ार करिए और आप लोग हमेशा खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, आगे बढ़ते रहिए, तरक्की करते रहिए। तो यहाँ पर कुछ ऐसा हमारा घर लग रहा है। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जो भी भाई बहन चैनल पर न्यू आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर भी करें और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार दोस्तों।